पत्रस की पहली पत्री पांच्वा अध्याय पर अधिकार न जताओ, बरन जुन्ड के लिए आदर्श बनो, और जब प्रधान रखवाला प्रगट होगा, तो तुम्हें महिमा का मुकुट दिया जाएगा, जो मुर्जाने का नहीं। से वह तुम्हें उचित समय पर बढ़ाए, और अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है, सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान, गर्जने वाले सिहीं की नाई इस खोज में रहता है, कि किस को फाडखाए, विश् कर उसका सामना करो, कि तुम्हारे भाई, जो संसार में हैं, ऐसे ही दुख भुगत रहे हैं, अब परमेश्वर जो सारे अनुग्रह का दाता है, जिसने तुम्हें मसी में अपनी अनंत महिमा के लिए बुलाया, तुम्हारे थोड़ी देर तक दुख उठाने के बाद, आप ही तुम्हें सिद्ध और स्थिर और बल्वंत करेगा, उसी का समराज्य युगान्युग रहे, आमीन. मैंने सिल्वनास के हाथ, जिसे मैं विश्वास योग्य भाई समझता हूँ, संख्षेप में लिखकर तुम्हें समझाया है, और यह गवाही दी है, कि परमेश्वर का सच्चा अनुग्रह यही है, इसी में स्थिर रहो, जो बाबुल में तुम्हारी नाई, चुने हुए ल झाल